इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
AS-IT-IS Nutrition Peanut Butter protein का एक उत्कृष्ट स्रोत है, जो पोषण और ऊर्जा बूस्टर से भरपूर है। यह वजन कम करने का एक प्राकृतिक तरीका है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, केवल एक सामग्री, ताजी ताज़ी, स्वादिष्ट मूंगफली से बना। ये डेयरी मुक्त, ग्लूटेन मुक्त और अपराध मुक्त है। शुद्ध उत्पाद में कोई ताड़ का तेल, अतिरिक्त चीनी, नमक, स्वाद या संरक्षक नहीं होता है और शून्य ट्रांस वसा होता है। इसमें हृदय स्वस्थ वसा होती है और यह आहार पोटेशियम का एक अच्छा स्रोत है। दो, प्रोटीन का उत्कृष्ट स्रोत। मूंगफली का मक्खन आपके शरीर सौष्ठव लक्ष्यों को पूरा करने में मदद करने के लिए प्रति सेवन 9.60 ग्राम प्रोटीन प्रदान करता है। उच्च प्रोटीन मूल्य प्रभावी रूप से आपके दैनिक प्रोटीन सेवन को पूरा करने में मदद करता है और इसे मांसपेशियों की वृद्धि के लिए बढ़िया बनाता है और हड्डियों के स्वास्थ्य और समग्र तृप्ति का समर्थन करता है। तीन, पोषण से भरपूर, स्वस्थ, स्वादिष्ट और पौष्टिक पीनट बटर की प्रत्येक सर्विंग में तीन ग्राम आहार फाइबर और शून्य कोलेस्ट्रॉल के साथ 6.3 ग्राम कार्बोहाइड्रेट मिलते हैं। यह नियासिन, फोलेट, विटामिन ई, आवश्यक पोषक तत्व और खनिजों से भी समृद्ध है। आहारीय फाइबर स्वास्थ्य के सभी पहलुओं को इष्टतम स्तर पर समर्थन देते हैं। चार, ऊर्जावर्धक। पीनट बटर खाने के लिए तैयार भोजन है जो 210 किलो कैलोरी ऊर्जा सर्विंग से भरपूर है। ये कैफीन और अन्य उत्तेजक पदार्थों से मुक्त है और दिन भर ऊर्जा पाने के लिए डाइटिंग करने वालों, जिम जाने वालों और स्वास्थ्य के प्रति जागरूक लोगों के लिए बिल्कुल सही है। प्राकृतिक वसा और फाइबर और प्रोटीन इंसुलिन के स्तर को स्थिर करते हैं और घंटों तक निरंतर ऊर्जा आपूर्ति सुनिश्चित करते हैं। पाँच, वजन कम करने का प्राकृतिक तरीका। मूंगफली का मक्खन न केवल पेट भरने वाला और स्वास्थ्यवर्धक है, बल्कि अगर आप अपना वजन कम करने की कोशिश कर रहे हैं तो ये बहुत अच्छा है। समृद्ध प्रोटीन और पोषक तत्वों से भरपूर पीनट बटर भूख और लालसा को दबाने में मदद कर सकता है, जिससे आप भोजन के बीच तृप्त रह सकते हैं और अस्वास्थ्यकर स्नैकिंग से बच सकते हैं। छह, स्वादिष्ट उपचार। जब आपके संतुलित आहार के हिस्से के रूप में उपयोग किया जाता है तो मूंगफली का मक्खन एक स्वास्थ्यवर्धक विकल्प होता है। इसमें एक शानदार पौष्टिक स्वाद है, यह आसानी से फैलने योग्य है और इसकी बनावट गाढ़ी है। यह इसे एक स्वादिष्ट व्यंजन बनाता है, चाहे इसे सैंडविच पर फैलाकर इस्तेमाल किया जाए या प्रोटीन शेक और स्मूदी के साथ मिलाया जाए।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।